साथियों, सुप्रभात। मैं Dr Suresh Pandey. Camera हमारे जीवन का एक अति महत्वपूर्ण पार्ट हो चुका है। आज स्मार्टफोन में अच्छा कैमरा हर व्यक्ति के पास है और कैमरे से हमें तीन बातें सीखनी चाहिए। जिंदगी एक कैमरे के समान है। साथियों, कैमरे का सबसे पहला पार्ट है Focus, Focus, Focus. जब आप अच्छी फोटोग्राफ लेते हैं तो Focus करते हैं ताकि वो फोटोग्राफ अच्छी आए, बेस्ट आए। इसी प्रकार जीवन में जो महत्वपूर्ण कार्य आप करना चाहते हैं उस पर Focus रखें। अर्जुन की तरह आपका Focus होना चाहिए। जब आप डिजिटल कैमरे से पहले रील वाला कैमरा यूज करते थे तो हम फोटोग्राफ लेते थे और उसको लेबोरेटरी में डेवलप करवाते थे। फोटोग्राफर उन नेगेटिव्स को डेवलप करके हमें पिक्चर प्रिंट करके देता था। साथियों, जीवन में जो भी नेगेटिव चीजें हैं, जो भी हमारी बुरी आदतें हैं जो हमें पीछे धकेल रही हैं, उन सबको हम धीरे-धीरे दूर करते चलें, नेगेटिव को positive में कन्वर्ट करते चलें। कैमरे का तीसरा महत्वपूर्ण पार्ट होता है, यदि कोई पिक्चर अच्छी नहीं आई तो हम उसको रीटेक करते हैं, दोबारा ले लेते हैं कि दोबारा इसको क्लिक कर लेते हैं। तो साथियों, इसी प्रकार जीवन में यदि कोई गलती आपसे हो गई है, जीवन में कोई कमी हो चुकी है, तो अननेसेसरी पश्चाताप न करें। आप उस गलती से सबक लेते हुए आगे बढ़ते चलें। साथियों, आइए हम focus, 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 develop negative into positive and retake the pictures नामक तीन बिंदुओं को जीवन में उतारते चलें और जीवन रूपी कैमरे से शानदार पिक्चर लेते चलें। धन्यवाद। नमस्कार। Dr Suresh Pandey, SuVi Eye Institute, Kota.